नमस्कार। तो मेरे ख्याल में हर indianfootball फैन खुश ही होगा कि Odisha F C जो है क्वालिफाई कर चुकी है afc cup के लिए। और देखिए ये प्रेडिक्शन भी यही थी कि गोकुलम को वो हरा देगी, है ना, और उन्होंने हराया और हैट्रिक आई है डिएगो मोरिसियो की तरफ से। तो डिएगो मोरिसियो अभी कितने है ना कि कितने इंपॉर्टेंट प्लेयर चल रहे हैं Odisha F C के लिए और उनके कॉन्ट्रैक्ट को जो आगे बढ़ाया गया है वो कितना फायदेमंद हो सकता है Odisha F C के लिए, ये अब सोचने की बात ही नहीं उसके लिए, है ना। और एक सिंपल सी बात मैं आपसे ये करना चाहता हूँ कि देखिए Odisha F C क्वालिफाई हो चुके हैं afc cup के लिए, लेकिन इसके पीछे जिस इंसान का हाथ वो कौन है, जिसका माइंड है वो कौन है, क्लिफोर्ड मिरांडा। तो क्लिफोर्ड मिरांडा जो है इनका afc cup से बहुत पुराना नाता रहा है, तो उसी के ऊपर मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूं। और एक और चीज मैं भी कहना चाहता हूं कि कई लोग जो यहाँ पर है ना, कई जो शायद Odisha F C को उतना अच्छे से फॉलो नहीं करते वो ये सोच रहे होंगे कि क्लिफोर्ड मिरांडा ने कैसे इस टीम को मतलब कि ये आ, सुपर कप भी और afc cup के लिए क्वालिफाई करवा दिया कैसे। तो उसके पीछे कारण ये रहा कि उन्होंने टीम को एक साथ में कैसे लाए इस पर वर्क किया और टीम को एक साथ लेकर वो आए तो वो टीम ने सब कुछ करके दिखा दिया जो एक कोच एक्सपेक्ट करता है। तो देखिए क्लिफोर्ड मिरांडा ने ऑलरेडी जो Odisha F C उसकी हिस्ट्री में दो बहुत बड़े कारनामे कर दिए, एक तो सुपर कप जिता दिया और एक afc cup के लिए क्वालिफाई करवा दिया टीम को। लेकिन क्या ये उनका पहली बार कोई इंटरनेशनल स्टेज है? पहली बार ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर एज अ कोच हम बात करें तो afc चैंपियंस लीग में गोवा के वो कोच थे, है ना, असिस्टेंट कोच थे और कोच भी किया था उन्होंने जब फरेंडो जो एब्सेंट थे तब उन्होंने कोच भी किया था टीम को। तो बड़े स्टेज का एक्सपीरियंस उनको एज अ कोच भी है। और मैं क्यों बोल रहा हूं कि afc cup से उनका दूर से नाता है, मतलब दूर से क्या पास से ही नाता है, वो इसलिए बोल रहा हूं कि आपको पता है कि क्लिफोर्ड मिरांडा जो है वो पहले एक बहुत ही शानदार प्लेयर भी रह चुके हैं। और जब वो डेम्पो में खेलते थे तो वहां पर दो हज़ार आठ में पहला indian क्लब बना था डेम्पो जो कि afc cup के सेमीफाइनल में पहुंचा था, ठीक है। और उस टाइम पे स्क्वाड में क्लिफोर्ड मिरांडा भी थे और ये लोग जो है सेमीफाइनल में लेबनान के एक साफा नाम के क्लब से हार गए थे। तो देखिए मतलब कि क्या बोलते हैं उसको कि एक टाइप का कॉन्फिडेंस आप सोचिए कि फिर से वो मौका जो है वो मिल रहा है क्लिफोर्ड मिरांडा को कि वो फिर से वो हिस्ट्री रिपीट कर सकते, बट इस बार एज अ कोच, इस बार एज अ कोच। तो Odisha F C जो है क्वालिफाई कर चुका है afc cup के लिए और हिस्ट्री रिक्रिएट करने का मौका है क्लिफोर्ड मिरांडा के लिए कि क्या Odisha F C को सेमीफाइनल तक या फाइनल तक या क्या afc cup जिता सकते हैं क्लिफोर्ड मिरांडा। अब यहाँ क्लिफोर्ड मिरांडा के साथ एक और व्यक्ति जो है इस कैंपेन में जुड़ने वाले हैं जिनका नाम है सर्जियो लोबेरा। और सर्जियो लोबेरा के साथ भी पुरानी पार्टनरशिप रह चुकी क्लिफोर्ड मिरांडा की, आपको पता ही होगा एफ सी गोवा में, है ना। तो दोनों जब दोनों इतने अच्छे टैक्टिशियन बन चुके हैं अब तो भाई दोनों, अगर आप सर्जियो लोबेरा की बात करें तो टीम बिल्डर है वो, और क्लिफोर्ड मिरांडा की बात करें तो एक बहुत ही अच्छा सपोर्टिव असिस्टेंट कोच जो होना चाहिए, या अभी तो एज अ हेड कोच भी भाई शानदार काम कर रहे हैं, लेकिन एज अ सपोर्टिव कोच जो होता है असिस्टेंट कोच, उस रूप में भी बहुत शानदार काम क्लिफोर्ड मिरांडा का है।
तो सर्जियो लोबेरा को एक परफेक्ट असिस्टेंस मिलेगा, परफेक्ट। तो ये उड़ीसा एफसी के फ्यूचर के लिए बहुत अच्छी बात है। और मैं क्यों बोल रहा हूं कि हिस्ट्री रिक्रिएट कर सकते क्लिफोर्ड मिरांडा, क्योंकि आप सोचिए कि सर्जियो लोबेरा आएंगे तो बहुत अच्छी टीम बनाएंगे, बहुत अच्छे ट्रांसफर्स लेंगे, बहुत अच्छे टैक्टिक्स यूज करेंगे। तो ये सब चीजों के हिसाब से आप बिल्कुल सोच सकते हैं कि उड़ीसा एफसी लंबा सफर तय कर सकती है। हालांकि पहला सबसे पहला पड़ाव जो है वो यह कि ग्रुप स्टेज क्लियर करना है, वहां पर भी एटी मोहन बागान हैदराबाद एफसी में जो जीतेगा वो आएगा, और जो अदर सैफ रीजन के क्लब्स है वो भी आएंगे, तो वो भी पहला पड़ाव भी बहुत मुश्किल होता है। लेकिन आप यहां पर एक प्रेडिक्शन ही लगाना है ना, तो प्रेडिक्शन बिल्कुल लगा सकती है उड़ीसा एफसी भी कर सकता है भाई, क्योंकि क्या सुपर कप में आपने सोचा था सुपर कप जीत जाएंगे उड़ीसा एफसी? नहीं सोचा था, जीत गए, है ना। afc कप में जा रहे हैं। हमने afc कप के लिए क्या प्रेडिक्शन लगाई थी कि ये जो अदर बड़ी टीम्स हैं ये शायद इधर से निकल जाएगी, लेकिन नहीं कर पाया ना वो लोग। तो ये चीज है कि है ना, होने को कुछ भी हो सकता है। तो देखिए क्लिफोर्ड मिरांडा जब पहली बार afc कप में किसी indian क्लब ने इतिहास रचाया था तब भी उस टीम में शामिल थे, डेम्पो एससी में दो हज़ार आठ के सेमीफाइनल में, ठीक है। और उसके बाद आज भी हम बात करें कि उड़ीसा एफसी जब इतिहास रचने जा रहा है, ऑलरेडी इतिहास तो रचा है afc कप में क्वालिफाई करके, लेकिन आगे शायद और बड़ा इतिहास रच सकता है, उसमें भी क्लिफोर्ड मिरांडा साथ में होने वाले हैं। तो आपको क्या लगता है कि क्लिफोर्ड मिरांडा हिस्ट्री को रिक्रिएट कर पाएंगे कि afc कप में इस बार वो बहुत बड़ा इतिहास रच पाएंगे उड़ीसा एफसी के साथ? तो आपको जो भी लगता है या आप जो भी कहना चाहें क्लिफोर्ड मिरांडा की कोचिंग को लेकर या उड़ीसा एफसी के सफर को लेकर, आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और बहुत ही शानदार आ, मतलब कि ईयर हो चुका है उड़ीसा एफसी के लिए, मतलब कि सुपर कप और afc कप, जो कि किसी ने नहीं सोचा होगा उड़ीसा एफसी का सीजन इस तरह से एंड होगा, किसी ने नहीं सोचा होगा, लेकिन हुआ, ठीक है। तो इस पर आप जो कुछ भी कहना चाहें जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।